कौन दिशा में अब चली रे इमलिया।
हेलो जी, तो आज का राउंड डिसाइड करेगा किसकी होगी जीत। ये राउंड मुकाबला है हमारे दोनों फाइनलिस्ट का, और हमारे कॉलोनी की फाइनलिस्ट है Mrs Prachi Arora and Mrs Imlie Tripathi. सास बहू का जो रिश्ता है, मान लो खट्टा आम पापड़, खट्टा मीठा तो होता ही है, पर मिर्च लगाकर ज्यादा मजेदार लगता है। कोई भी लड़की अपनी सास को बिना जाने बेस्ट बहू तो नहीं बन सकती, इसीलिए इस राउंड में दोनों सास बहुएं पार्ट लेंगे, पर मिर्च लगा के।
हमका बिना जाने आप हमका अपन बिटिया बना ली इस रही। आज बहू काहे नहीं बना सकते छोटी काकी।
तुम्हारी तरफ देख भी लूं तो लगता है जैसे धोखे और फरेब को चेहरा मिल गया। काश तुम हमारी जिंदगी से हमेशा के लिए चली जाओ इमली।
This is good. अब मैं अकेली ही इस नौकरानी से नफरत नहीं करती। I think Tripathi's भी उसे अपनी लाइफ में नहीं रखना चाहते हैं। लड़की तो अपनी इस family के सपोर्ट से हमेशा जीती है ना, लेकिन आज तू हारेगी क्योंकि मैं तुझसे तेरी ये family हमेशा के लिए छीन लूंगी।
चलो प्रैक्टिस कर लेते हैं फटाफट। मेरा फेवरेट कलर मेरा मेडन नेम और मैंने कॉलोनी में कितनी बार जगराते करवाए हैं?
ब्लू मम्मी जी। कपूर। 11 घर में, 5 लॉन में और 6 हॉल बुक कर।
तेरे बारे में क्या कहूँ, शाबाश मेरी बहू।
सुनो, माँ ने सोशियोलॉजी में एमए किया है, वो कथक की चैंपियन थी और
बाबू साहेब छोटी काकी के साथ इतने महीनों से रहते हैं, ये से ओका जानत भी हैं और समझत भी हैं। हमका कोनो रट्टा मारे की जरूरत नहीं है, आप चिंता मत करिए।
तो इस राउंड की फाइनलिस्ट सास बहुओं की जोड़ी प्लीज स्टेज पे आ जाइए।
All the best.
All the best Imli.
ईशु, अगर चाची जी नहीं गई तो?
अपर्णा, क्या हुआ? स्टेज पे नहीं आ रही तुम? अपनी नौकरानी को बहुरानी मानने से मना कर दिया क्या तुमने?
भाभी जी, मुझे तो लगता है आप बिना किसी सवाल जवाब के ही जीत जाएंगी। फाइनल में तो प्राची ही आएगी।
है ना? <laughs> मैं तो पहले ही कह रही थी।
मेरे स्टेज पर ना आने से भी तुम ये कंपटीशन हार जाओगी, लेकिन मैं तुम्हें इस कंपटीशन में नहीं, इस लड़ाई में हराना चाहती हूँ। मैं चाहती हूँ तुम ये ख्याल ही छोड़ दो कि तुम मेरी बहू बन सकती हो, इसलिए मैं स्टेज पर आऊंगी।
तालियां। Aparna, all the best.
Thank God आदि चाची स्टेज पे चली गई, वरना साड़ी पहन के आज तुझे जाना पड़ता।
तो यह है हमारा फाइनल राउंड, आम पापड़ मिर्च लगाकर। हमारे दोनों सास बहुओं की जोड़ी के सामने रखी है हरी मिर्च। अब हमारे जजेस दोनों बहुओं से उनकी सास के बारे में सवाल पूछेंगे और यहां दोनों सास बहू की जोड़ी को अपने अपने अलग आंसर्स लिखकर हम सबको दिखाने होंगे। अगर आंसर्स मैच हो गए तो पॉइंट्स मिलेंगे, लेकिन अगर आंसर्स मैच नहीं हुए तो सास को खानी पड़ेगी एक पूरी हरी मिर्च।
बाप रे, ये तो पिछले साल से भी ज्यादा डिफिकल्ट है। ओ प्राची, सब याद है ना तुझे?
तो अब ये सवाल जवाब का राउंड शुरू होता है।
All the best.
Mrs Prachi Arora, welcome to the quiz competition. और आज सबसे पहला सवाल आपके लिए कि आपकी सासू माँ को खाने में सबसे ज्यादा पसंद क्या है?
सही जवाब। आंसर्स मैच करते हैं और Mrs Arora and Mrs Prachi Arora का मिलता है 1 पॉइंट।
इमली जी, आप अपनी मदर इन लॉ का डेट ऑफ बर्थ बताइए।
ये देखिए, लेडी की फिंगर काट दी।
बंदर, तुम्हारी राशि में तो बहुत सारी तरक्की लिखी है।
हैं? सच में?
हाँ।
और बताना हमारे बारे में और क्या क्या लिखा है?
और लिखा है कि ज्यादा बकबक करे से रहे सावधान, पीठ में कोनी पड़े की बहुत संभावना है।
मजाक बना दिया तुम। चुप।
छोटी काकी, आपकी राशि का है?
मेरा बर्थडे 10 अप्रैल है, तो क्या मेष राशि?
आंसर्स मैच हुए, आपको भी मिलता है 1 पॉइंट।
इसे मेरा जन्मदिन भी पता है। क्या सच में ये हमारे परिवार की हर छोटी बड़ी बात जानती है?
लगता है पूरी जासूसी करके बैठी है। ये लड़की कितनी चालू है ये मुझसे बेटर और कोई नहीं जानता, तो अब मुझे ही कुछ करना होगा।
प्राची, आपकी सासू माँ की फेवरेट मूवी कौन सी है?
प्राची ने दिया एक और सही जवाब, तो आपको मिलता है दूसरा पॉइंट।
इमली जी, मेरा नेक्स्ट सवाल।
एक्सक्यूज मी, अब सवाल पूछने की बारी मेरी है।
Okay, go ahead.
इमली, ये बताओ कि तुम्हारी सास की लाइफ में सबसे कीमती चीज क्या है?
ये क्या सवाल पूछ रही हैं?
नॉनसेंस, ये कैसा सवाल है? I know, Prachi को फेवरेट कलर, फेवरेट डिश ये सब पूछा जा रहा है और इमली को ऐसा सवाल, ये तो गलत है यार।
मेरे चाचा जी की तीर्थ यात्रा के लिए आप एफडी तोड़वा देंगी? एक बार फिर से सोच लीजिए अपर्णा जी, आपने इतनी मुश्किलों से ये पैसे जोड़े थे।
अरे एक बार जोड़े थे, फिर से जोड़ लूंगी। पैसे ही तो है, खर्च करने के लिए तो होते हैं। और त्रिपाठी जी अब ये सोचिए ना, हमारे थोड़े से और पैसे देने से चाचा जी अच्छी फ्लाइट से अच्छे होटल में रुककर तीर्थ यात्रा करेंगे तो उनका सफर कितना आसान हो जाएगा, कितने खुश हो जाएंगे वो। एफडी का क्या है, मेरे लिए वैसे ही मेरा परिवार और परिवार वालों की खुशी ज्यादा अनमोल है।
ओ तेरी,
ओ गलत जवाब।
परिवार, छोटी काकी के खातिर उनके परिवार से ज्यादा अनमोल कुछ नहीं है।
एक वक्त था जब मेरा परिवार मेरे लिए सबसे कीमती था, लेकिन अब वक्त बदल गया है क्योंकि मेरा परिवार बदल गया है। अब मेरे लिए सबसे कीमती मेरा विश्वास है। अब ना मैं किसी सड़क चलते पर विश्वास करूंगी और ना ही किसी को अपना विश्वास तोड़ने दूंगी।
और बहू के गलत जवाब की पनिशमेंट सास को मिलेगी। अपर्णा जी, आपको मिर्च खानी पड़ेगी।
अपर्णा, मिर्ची खा लो।
मेरा अगला सवाल प्राची के लिए। प्राची, ये बताओ कि तुम्हारी मदर इन लॉ का होम टाउन क्या है?
ओ, एक और गलत जवाब। अब मिर्च खाने की बारी मिसेस अरोरा की।
ओ हीरे दी खान, पंजाब टाउन कैसे हो सकता है? वो तो स्टेट होता है ना।
Sorry mummy ji.
Sorry mummy ji. मिर्ची अपनी डिग्रियां जला शला क्यों नहीं देती, खोती जाई। कितनी बार याद कराया सी, पठानकोट पठानकोट पठानकोट, फिर बोल रही है पंजाब।
मुझे लगा कि आप पठानी सूट को पठानकोट बोल रहे हैं। सारा दिन तो कुछ ना कुछ बोलते रहते हैं, मैं बेचारी कितना याद करूं।
मिर्ची मैं खा रही हूँ बेचारी तू।
इमली, ये बताओ कि तुम्हारी सास की लाइफ का सबसे यादगार दिन कौन सा था?
9 महीने अपने पेट में रखा, 19 घंटे दर्द सहा था, तब जाके ये लड़का इस दुनिया में आया है।
लेकिन वो पल जब मैंने अपने आदि को पहली बार अपनी गोद में लिया था ना, मेरी जिंदगी का सबसे हसीन पल था।
और एक ये बुद्धू है, अपना जन्मदिन भी भूल जाता है, याद ही नहीं रखता कभी।
ओ, एक और गलत जवाब। अब मिर्च खाने की बारी अपर्णा जी की।
मेरे लिए वो दिन सबसे यादगार है जब मेरा बेटा मेरी असली बहू मालिनी को घर लेकर आया था।
कौन दिशा में अब चली रे इमलिया।